चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सबका। नया ऐप लॉन्च हो चुका है, बहुत आसान है, बहुत आसान है, कोई झंझट नहीं, कोई मुश्किल नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, एकदम सिंपल तरीके में आपको समझा देता हूँ और बहुत शॉर्ट में समझा दूंगा। सब चीज़ चेंज है, चैट है, हैश कार्ड है, गिफ्ट कार्ड है, सब चीज़ सम है। तो अभी सिर्फ चेंज हुए हैं ये चार पार्ट नीचे के, AIRDROP प्रोजेक्ट, ओके। तो अभी पहले डाउनलोड कैसे करें, आपको ये मी एक सेक्शन दिख रहा है आपके पुराने वाले मी में, उस पर क्लिक कर देना। जब आप मी पर क्लिक करते हो फिर डाउनलोड पे क्लिक कर देना। डाउनलोड पर क्लिक कर दिया, ये ऐसा इंटरफेस आएगा। इस यूआरएल को कॉपी करना है। जब आप इस यूआरएल को कॉपी कर लेना, उसे क्रोम ब्राउज़र में पेस्ट कर देना। यहाँ पर पेस्ट कर देते ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। Download Google Play and Android APK. Google Play Store पे अभी ये अवेलेबल नहीं है, तो हम लोग एंड्रॉयड एपीके से डाउनलोड कर लेंगे इसको, ठीक है। तो वहाँ से डाउनलोड कर लिया, फिर ये ऐप चालू होते ही आ जाना है। अभी इसमें मैं बाकी सब नहीं सिखाऊंगा आपको क्या है क्या नहीं, कुछ नहीं। जो मेन पार्ट है इसका थ्री प्रोजेक्ट्स, थ्री प्रोजेक्ट्स क्या है फटाक से बता देता हूँ। तो अभी यहाँ पर प्रोजेक्ट लिखा है, वो प्रोजेक्ट पर हम क्लिक कर देते हैं। प्रोजेक्ट पर क्लिक कर दिया, ये देखो तीन प्रोजेक्ट है, test coin A, test coin B और टेस्ट कॉइन सी। सिंपल, एकदम सिंपल। तो तीनों में आपको पार्ट लेना है, ठीक है। तो पहले पे क्लिक करते हैं, टेस्ट कॉइन ए पे मैं क्लिक कर देता हूँ। टेस्ट कॉइन ए पे क्लिक करते हैं ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर क्लेम हैश लिखा है, वहाँ पर क्लिक करना है। हाँ, और एक बात, ये देखो एग्जिट AIRDROP लिखा है, पहले यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। तो अभी मैंने पार्टिसिपेट किया इसलिए मेरा एग्जिट AIRDROP दिखला। आपका क्या दिखेगा, पार्टिसिपेट इन द AIRDROP, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करना है, उसके बाद क्लेम हैश करना है। क्लेम हैश कर दिया, देखो यहाँ पर क्लेम बटन आएगा। मैंने ऑलरेडी ये क्लिक कर दिया इसलिए मेरा टाइमर दिखा रहा है, लेकिन आपका क्लेम हैश दिखाएगा, तो उस पर क्लिक कर देना, आप पार्टिसिपेट हो गए, बस ख़त्म ना, कुछ भी नहीं इसमें, कुछ भी नहीं। इसी तरह टीसीबी कॉइन में और टीसीसी कॉइन में पार्टिसिपेट कर लेना। जब आप तीनों में पार्टिसिपेट करोगे, मेन पेज पर आओगे तो ऐसा इंटरफेस आपके सामने दिख जाएगा, ठीक है। आपको ये दिख गया ये इंटरफेस, और एक घंटे का ये टाइमर चलेगा। एक घंटे का ये टाइमर चालू हो गया आपका। जब ये टाइमर चालू होता है वो ख़त्म होने के बाद यहाँ पर क्लेम बटन दिख जाता है, आपका नहीं दिखेगा तो एक घंटे के बाद हर वक्त हमें यहाँ आकर क्लेम करना, मतलब एक घंटे का करना करना, वो क्लेम होते रहेंगे। एक सौ, मेरे हिसाब से पुराने के हिसाब से पकड़ लो, 150 कॉइन होने तक वो चलता रहेगा। हमें क्लेम करना है, हर दिन आकर क्लेम हैश करना है और ये करना है बस। अभी ये देखते हैं 9.7 कॉइन्स है मेरे पास, मैं ये क्लेम करके देखता हूँ। पहले बार क्लेम किया तो इतना बढ़ गया था, अभी कुछ बढ़ता है या नहीं देखता हूँ, क्लेम करता हूँ, आपके सामने क्लेम कर लेता हूँ। क्लेम बटन पर क्लिक करते हैं, कुछ बढ़ता है या नहीं बढ़ता है, यस बढ़ गए, 23 कॉइन हो गए, ये 17 कॉइन हो गए, देख सकते हैं आप, ये 17 कॉइन हो गए। तो ऐसे ये कॉइन्स बढ़ने वाले हैं, एज टाइम पासेस ये कॉइन्स बढ़ते जाएंगे। तो अभी देखते हैं कितने कॉइन्स हो गए हैं मेरे।
अभी मी सेक्शन में जाते हैं, सॉरी मी सेक्शन में नहीं, <coughs> ये यहाँ पर वॉलेट दिख रहा है, ये वॉलेट सेक्शन में जाते हैं। जब हम वॉलेट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर दिखेंगे हमारे कितने कॉइन्स बढ़ चुके हैं। तो वॉलेट सेक्शन में आप देख सकते हैं <coughs> मेरे पास अभी core coin है जो पहले थे वही, ये टी सी ए कॉइन्स आ गए, टी सी बी और टी सी सी, तीनों कॉइन्स मेरे पास आ चुके हैं। तो ऐसे आपकी इसमें भी दिखेंगे। अभी मेन पार्ट है core कॉइन्स। हमारे <coughs> core कॉइन्स में विड्रॉ बटन दिख रहा है दोस्तों, बहुत आनंद की बात है। विड्रॉ बटन जब भी दिखता है आनंद हो जाता है। मैं वहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ, आप देख सकते हो core withdraw is not available at the moment. ठीक है, सेम दिखेगा, डिपॉजिट सेक्शन में भी दिखेगा और ट्रांसफर में भी दिखेगा। तो मोस्ट प्रोबेबली 26 के बाद जब मेन नेट launch होता है तो हम ये विड्रॉ कर सकते हैं। अभी ये बात का मैंने आपको बता दिया पहले ही, फिर बताता हूँ कि ये टेस्ट टोकन सिर्फ प्रैक्टिस के लिए है, इनकी कोई वैल्यू नहीं है, समझ गए, कुछ वैल्यू नहीं है। लेकिन आगे जाके मेन नेट जब launch होगा तो इस प्रैक्टिस का हमें कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा। इसमें कुछ डिफिकल्ट नहीं है, 3 प्रोजेक्ट थे, प्रोजेक्ट ए मैंने आपको समझा दिया, उसी तरह project B, project C join कर लेना। ओके दोस्तों, तो वीडियो यहीं पर एंड करता हूँ। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक बटन दबा देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल घंटी दबा देना ताकि आपको सभी अपडेट्स मिलती रहेंगी। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय। कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में डाल देना, मैं एक्सप्लेन कर दूंगा।